Hello guys, welcome to my channel funclocktoys. Guys, आपका आज का जो वीडियो है वो बहुत ही धमाकेदार होने वाला है, तो वीडियो को एंड तक के देखें, चैनल को लाइक करें, Subscribe करें, share करें। गाइस, आज हम बात करेंगे कप्पू बेटा और पप्पू बेटा की। कप्पू बेटा और पप्पू बेटा बाज़ार में जाते हैं, वहाँ से वो बहुत सारे फ्रूट लाते हैं और उनके पास एक गैस सिलेंडर है, उस पर वो खाना बनाते हैं। उनका एक छोटा सा घर है और जहाँ पे अरे मैं तो सब बोल दे रहा हूँ आपको, चलो इस वीडियो को देखते हैं।
ये वाला पप्पू बेटा बैठा हुआ है और इसके बगल में इसका छोटा सा भाई गप्पू बेटा। आज ये दोनों बच्चे तो स्कूल जाने वाले हैं। इनके पास तो दो लिखने वाली पेंसिल और घर के सामने क्या आया हुआ है। अरे ये क्या, कोई फल बेचने वाली लड़की और ये तो अमरूद बेच रही है और बोल रही अमरूद ले लो अमरूद। अरे ये क्या, ये तो स्वादिष्ट वाला अमरूद बेच रही है। चलो यहाँ से एक अमरूद लेकर चलते हैं, इस वाले बच्चे के सामने रखेंगे। तुम जल्दी से अमरूद खा लेना और तुमको अभी तो स्कूल जाना है पढ़ाई करने के लिए। और इसके बगल में दूसरा वाला बच्चा, चलो इसके लिए भी एक अमरूद का टुकड़ा ले चलकर इसके पास में रखेंगे। जाओ फल बेचने वाली, अब तुम यहाँ से जा सकते हो, जाते रहो धीरे धीरे। अरे ये क्या, छोटे वाले बच्चे, अभी तो तुम्हारी स्कूल की गाड़ी आने वाली है, स्कूल वाली बस। अरे ये क्या, स्कूल वाली बस तो आ गई, अभी तुम दोनों बच्चे तैयार नहीं हुए हो, जल्दी जल्दी तैयार हो लो, नहीं तो ये बस आगे निकल जाएगी, फिर तुम सभी बच्चे स्कूल कैसे जाओगे। अरे ये क्या, ये तो मुझे लगता है ये तो स्कूल वाली बस चली जा रही है। अरे ये क्या, बस तो चली गई, अब तुम सभी बच्चे स्कूल कैसे जाओगे। चलो देखते हैं अब तुम दोनों बच्चे स्कूल कैसे जाओगे। अरे ये क्या, कोई एक कार आ रही है इसी वाले रास्ते से धीरे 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 होकर। चलो इसी वाले कार के ऊपर इस छोटे वाले बच्चे को बिठाकर इसके स्कूल भेज देंगे। आ जाओ छोटे वाले बच्चे, और तुम इस वाले कार के ऊपर बैठो, आराम से बैठो, और तुम अपने स्कूल भी चले जाना। जाते रहो धीरे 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 स्कूल चले जाना। अरे ये क्या, और तुम दूसरे वाले बच्चे तुम स्कूल कैसे जाओगे? मुझे लगता है आज तुम स्कूल नहीं जा पाओगे। एक बस भी चली गई और एक दूसरी वाली कार भी चली गई। चलो तुम्हारे मम्मी जी के पास में चलते हैं। इनकी प्यारी सी मम्मी जी और इनके पिताजी, ये दोनों लोग देखने में बहुत ही प्यारे लग रहे हैं। अरे ये क्या, ये छोटा सा बच्चा इतना उदास क्यों दिख रहा है? आज इसके पास पीने के लिए कोई दूध नहीं है। चलो इसके लिए दूध लेकर आते हैं, दूध का छोटा सा डिब्बा। अरे ये क्या, यहाँ पर तो दो दो स्कूटी, एक लाल रंग की स्कूटी और एक नीले रंग की स्कूटी। चलो यहाँ से स्कूटी लेकर चलते हैं और इस छोटे वाले बच्चे के लिए दूध लेकर आएंगे। चलो स्कूटी, धीरे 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 तुमको चलना है और तुमको दूध लेकर आना है छोटे वाले बच्चे के लिए। अरे ये क्या, यहाँ पर देखो एक दो तीन तीन दूध के डिब्बे। चलो इस छोटे वाले दूध के डिब्बे को इस वाले स्कूटी के ऊपर रखेंगे और इसको लेकर चलेंगे छोटे वाले बच्चे के लिए। चलो स्कूटी, तुमको धीरे धीरे चलना है इस छोटे वाले दूध के डिब्बे को लेकर चलते रहो चलते रहो। अरे यहाँ रुक जाओ, ये देखो छोटे वाले बच्चे तुम्हारे लिए तो दूध का डिब्बा आ गया। चलो इस दूध के डिब्बे को छोटे वाले बच्चे को देते हैं। अब तुम खूब सारा दूध पी सकते हो। ये इसको यहाँ रखो। अब तुम छोटे वाले बच्चे आराम से दूध पी सकते हो। दूध तुम्हारे पिताजी के गोदी में रखा हुआ है। चलो यहाँ से चलते हैं आगे की कहानी में। इस वाले बच्चे के घर के ऊपर चलते हैं। अरे ये क्या, यहाँ पर तो कोई दो छोटी छोटी लड़कियाँ, और ये दोनों छोटी लड़कियाँ यहाँ पर क्या बना रही है? अरे यहाँ तो पकवान बन रहा है, लेकिन पकवान में इतनी सारी तीखी मिर्ची कैसे आ गई? अरे यहाँ तो बहुत तीखी तीखी पकवान बन रहा है। यहाँ पकवान खाने के लिए तो कोई नहीं आएगा, केवल ये दोनों बच्चे ही पकवान खाएंगे। ये इतना तीखा कौन खाता है? चलो पहले तीखी मिर्ची को यहाँ से कहीं दूर लेकर चलेंगे। इस तीखी मिर्ची को यहाँ से दूर करना पड़ेगा। अब तुम दोनों बच्चे पकवान बनाओ। आओ यहाँ से घर के नीचे उतरते हैं और चलते हैं आगे की कहानी में। अरे ये क्या, इस वाले औरत की तो दो छोटी छोटी लड़कियां, और इन दोनों छोटी लड़कियों के पास ये क्या, पीने के लिए एक एक दूध का डिब्बा। इस छोटी वाली के लिए एक दूध का डिब्बा और इस दूसरी वाली के लिए एक दूध का डिब्बा आया हुआ है। लेकिन इस बड़ी वाली औरत के लिए क्या आया हुआ है, चलो इसका पता लगाते हैं। अरे ये क्या, कोई एक ऑटो रिक्शा आ रहा धीरे धीरे और अपने ऊपर तो बनाना केला लेकर आया हुआ है इस बड़ी सी औरत के लिए। चलो यहाँ से केले को नीचे रख देते हैं। अरे वाह बहुत बढ़िया, अब इस वाले औरत के लिए खाने के लिए केला आ गया। इस वाले ऑटो रिक्शा का बहुत बहुत धन्यवाद। ऑटो रिक्शा तुम तो बहुत बढ़िया हो, जाते रहो। थैंक यू ऑटो रिक्शा, जाओ तुम यहाँ से चले जाओ। अब यहाँ पर सभी के पास खाने के लिए एक एक सामान हो गया। अरे ये क्या, ये कार किसकी है? ये तो कितना सुंदर सा घर बना हुआ है। चलो इस वाले कार को पहले बाहर निकालते हैं। अरे ये क्या, ये तो बहुत ही सुंदर कार लग रही है। इस वाले कार के ऊपर कौन बैठेगा? अरे ये क्या, यहाँ पर इस वाले छोटी लड़की के पास पहनने के लिए जूते और इस बड़ी सी औरत के पास भी पहनने के लिए जूते, लेकिन इस छोटी वाली के पास पहनने के लिए कोई जूते नहीं है। चलो इसके लिए जूते खरीद कर आते हैं और इसको इस वाले कार के ऊपर बिठाकर लेकर चलेंगे और इसके लिए जूते खरीद कर आएंगे। चलो छोटी वाली तुम्हारे लिए जूते लेकर आते हैं। चलते रहो चलते रहो और देखो जूते कहाँ मिलेंगे। चलो धीरे धीरे चलो, धीरे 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 चलते रहो। अरे ये क्या, यहाँ तो बहुत सारे जूते हैं, लाल रंग के, सफेद रंग के और ये नीले रंग के जूते हैं। बताओ बताओ तुमको कौन से रंग के जूते चाहिए? लाल रंग के जूते चाहिए कि सफेद रंग के कि नीले रंग के? चलो यहाँ से लाल रंग के जूते को लेकर चलते हैं। ये सफेद वाला जूता तो गंदा हो जाएगा। चलो इस लाल रंग के जूते को लेकर चलते हैं और इसके कार में रख देंगे। अब तुम अपने कार को लेकर अपने घर वापस चले जाओ। चलो धीरे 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 चलो, चलते रहो चलते रहो। अरे वह रुक जाओ, ये देखो तुम्हारी मम्मी जी और तुम्हारी दूसरी वाली बहन तो बैठी हुई है। तुम भी जाओ सभी के साथ में बैठो, यहाँ अपने मम्मी जी के पास में बैठो, आराम से बैठो। और तुम्हारा जूता ये देखो, चलो इसके जूते को भी यहाँ से इस वाले कार से नीचे उतार देंगे और इसके जूते को यहाँ नीचे रख देंगे। अब यहाँ पर सभी के पास पहनने के लिए एक एक जूते, ठंडी में जरूर जूते पहनना चाहिए। चलो यहाँ से चलते हैं आगे की कहानी में। अरे कार, कार तुम्हारा भी बहुत बहुत धन्यवाद, जाओ तुम भी यहाँ फिर से खड़ी हो जाओ।
अरे ये क्या, यहाँ तो पीने वाला हैंडपंप भी बना हुआ है। और ये कौन है? ये दो छोटे छोटी जलपरियां, और इन दोनों छोटी जलपरियों के पास ये क्या आया हुआ है? अरे ये तो ओठों में लगाने वाला और ये नाखूनों में लगाने वाला आया हुआ है। चलो पहले इसके ओठों में लगा देंगे। अरे वह बहुत ही सुंदर, ये तो कितनी सुंदर लगने लगी। और इसके हाथों में लगाने वाला नाखून पॉलिश आया हुआ है। और घर के ऊपर दो छोटी छोटी लड़कियां तो सो रही हैं। इन दोनों के पास खाने के लिए ये क्या पपीता और ये पॉपकॉर्न रखा हुआ है, और बैठने के लिए दो छोटी छोटी कुर्सियां। और इन दोनों के पास खाने के लिए क्या आया हुआ है? अरे ये क्या अंगूर, चलो इस वाले अंगूर के दो टुकड़े कर देंगे। अरे ये क्या, आराम से धीरे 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 दो टुकड़े हो गए। अब एक अंगूर का गुच्छा ये खाएगी, चलो इसके दो टुकड़े कर देते हैं, एक अंगूर इसके लिए और ये दूसरा वाला इस छोटी सी जलपरी के लिए। चलो यहाँ से चलते हैं आगे की कहानी में। अरे ये क्या, ये तो बड़ी सी जलपरी रानी, आज इनसे मुलाकात करने के लिए कौन आ रहा है? चलो इसका पता लगाते हैं। अरे ये क्या, कोई एक स्कूटर से आ रहा है, एक आदमी अपने छोटे वाले बच्चे को लेकर आ रहा है। ये दोनों लोग आए हुए हैं इस प्यारी सी बड़ी सी जलपरी रानी से मुलाकात करने के लिए। अरे ये क्या, आओ तुम यहाँ जलपरी रानी के पास में रुके रहो और बताओ तुमको क्या चाहिए। इस बड़ी सी जलपरी रानी के पास में ये क्या, ये तो मिक्सर आया हुआ है और ये तो बालों में लगाने वाला, लेकिन ये तो लड़कियों वाले सामान है बालों में लगाने वाला। चलो यहाँ से मिक्सर को लेकर चलते हैं और इस वाले आदमी को दे दिया जाएगा। ये लो आदमी, तुम्हारे लिए जलपरी रानी मिक्सर दी हुई है, अब तुम स्कूटर लेकर अपने घर वापस चले जाओ और अपने साथ इस वाले मिक्सर को भी लेकर जाओ। जाते रहो। ये जलपरी रानी बहुत बढ़िया है, ये सभी लोगों की मदद कर देती है। चलो यहाँ से चलते आगे की कहानी में। इस वाले बड़े से चारपाई के बगल में ये तो पीले रंग का गुड्डा आया हुआ है और इसके बगल में ये क्या कुर्सी भी रखी हुई है और एक और गुड्डा, और इसके बगल में तो ये क्या सिंहासन। चलो इस वाले गुड्डे को कुर्सी के ऊपर बिठाएंगे। आ जाओ गुड्डे, और तुमको इस वाले कुर्सी के ऊपर आराम से बैठना है प्यार मोहब्बत से। और इस दूसरे वाले के पास सिंहासन, चलो इसको तो सिंहासन के ऊपर बिठा देंगे। अरे बहुत बढ़िया, आज इन दोनों के पास खाने के लिए क्या है? अरे ये क्या, आज तो यहाँ कोई भी सामान नहीं है, केवल एक कोई गाड़ी आई हुई है। चलो इस वाले गुड्डे के लिए कोई फल लेकर आते हैं किसी दुकानदार के पास में, और इसी वाले ट्रक से चलेंगे। चलते रहो ट्रक वाले भाई, चलते रहो चलते रहो चलते रहो। अरे ये क्या, यहाँ तो कोई फल बेचने वाला आया हुआ है और इसके पास में तो बहुत सारे फल हैं। चलो इसमें से कौन से फल को लेकर चले। चलो यहाँ से पहले, अरे ये क्या, छोटे से अंगूर के गुच्छे को लेकर चलते हैं, काले वाले अंगूर को। इसको इस वाले ट्रक के ऊपर रखेंगे और इसमें से क्या लेकर चले, चलो इसमें से भुट्टे लेकर चलते हैं। अरे वाह बहुत बढ़िया, चलो इसमें से दो फल ले लिया गया, एक भुट्टे और एक ये क्या अंगूर। अब इसको गुड्डों को खाने को मिलेगा। चलते रहो, धीरे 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 तुम भी चलते रहो। अरे यहाँ रुको, ये क्या गुड्डे भाई, गुड्डे भाई ये देखो, तुम्हारे लिए खाने के लिए कीवी फल लेकर आए हैं।
और इस दूसरे वाले गुड्डे के पास खाने के लिए क्या लेकर आए हैं?
वाह गाइस क्या बात क्या बात।
इसके लिए ये क्या अंगूर लेकर आए हुए हैं।
ये देखो।
इस वाले ट्रक का बहुत बहुत धन्यवाद, तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया।
वाह वाह वेरी नाइस
जाओ ट्रक वाले भाई, अब तुम यहाँ से जा सकते हो, धीरे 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 जा सकते हो। आज इस वाले गुड्डे के पास खाने के लिए अंगूर और इस दूसरे वाले के पास खाने के लिए कीवी फल।
और
आज तो यहाँ की कहानी देखने में मजा आ रहा था। और यहाँ पर ये क्या प्यारी सी जलपरी रानी, आज इस वाले जलपरी रानी से मुलाकात करने के लिए कोई स्कूटर के ऊपर बैठकर आया हुआ था। और ये दोनों कौन है? ये जलपरी की दो बड़ी वाली बेटियां और इनके पास ये क्या, ये तो हमेशा मेकअप करती रहती हैं, तभी ये देखने में इतनी सुंदर लग रही हैं। और घर के ऊपर दो और छोटे छोटे बच्चे सो रहे हैं। इन दोनों के पास खाने के लिए पॉपकॉर्न और ये पपीता रखा हुआ है और बैठने के लिए दो दो कुर्सियाँ और यहाँ पानी पीने के लिए तो नल भी लगा हुआ है। और यहाँ पर ये क्या, इस बड़ी सी औरत के दो छोटे छोटे बच्चे, इसके पास तो पहनने के लिए जूते हैं और इस दूसरी वाली के पास भी पहनने के लिए जूते हैं, लेकिन इस छोटी वाली बेटी के पास पहनने के लिए कोई जूते नहीं थे, इसीलिए आज इसके लिए जूते खरीद कर लाया गया। ये देखो लाल रंग के जूते। अब यहाँ भी आज की कहानी देखने में मजा आ रहा है। अरे ये क्या, आज पप्पू बेटा तो पढ़ाई करने के लिए स्कूल गया हुआ है, लेकिन ये छोटा वाला लड़का तो अभी घर पर ही रुका हुआ है। और ये यहाँ पर क्या खा रहा है? अरे ये क्या, ये तो अमरूद खाने के लिए बैठा हुआ है और इसके घर के ऊपर तो यहाँ पकवान बन रहा है। आज यहाँ पर बहुत सारी तीखी मिर्ची आ गई थी, उसको यहाँ से दूर किया गया।
वाह।
और इस।
Subscribe करो, share करो।
गाइस देखा आपने इस वीडियो में कप्पू बेटा और पप्पू बेटा कैसे फ्रूट लाते हैं बाजार से। उन्होंने क्या क्या लाया? उन्होंने जाम लाया, हाँ मिर्च लाई, चावल लाया और उसकी सब्ज़ी बनाई। और सब्ज़ी बना के उनके जो फ्रेंड्स हैं, उनके पास कौन कौन से फ्रेंड देखे हमने? उनके पास डॉल था, टाइगर था और बहुत सारे और भी उसके दोस्त थे, हॉर्स था। तो इन सबको उसने खाना बना के राइस चावल बनाया है, हाँ, और उन सबको उन्होंने खिलाया है। तो गाइस कैसे लगे आज की स्टोरी? तो चैनल को Subscribe करो, Like करो।